हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में हम लोग DElEd 2022 की। आप इसका online आवेदन कैसे करेंगे, पूरी प्रक्रिया क्या है, form भरने की पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी शुरुआत से लेकर लास्ट तक। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन आवेदन कर सकता है, कितनी फ़ीस लगती है, प्राइवेट में कितनी फ़ीस लगेगी, डाइट में कितनी फ़ीस लगेगी, डाइट होता क्या है, तो सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। ये है दोस्तों वेबसाइट जो कि ऑफिशियल वेबसाइट है DElEd के लिए, और वेबसाइट का लिंक देख लीजिए U P D L Ed dot G O V dot in. इसी वेबसाइट पर आपको आना है, पेज को स्क्रॉल करना है और आप सिंपली पर देख सकते हैं UP DElEd admission का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर क्लिक करना है, व्यू का ऑप्शन आएगा, वहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिखेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद आप फाइनली आ जाएंगे इस वाले पेज पर। सबसे पहले जो लिंक है जनरल गाइडलाइंस फॉर स्टूडेंट, इस पर क्लिक करेंगे तो पूरा डिटेल में नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। मैं आपको शॉर्ट बता देता हूँ नोटिफिकेशन के बारे में क्या-क्या चीज़ें इसमें दी गई हैं। DElEd 2022 के लिए आवेदन मांग लिया गया है। DElEd यानी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए DElEd करना अनिवार्य होता है। हालांकि प्रेजेंट टाइम में उत्तर प्रदेश में बीएड भी मान्य है प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए। मामला हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, आगे क्या होगा किसी को नहीं पता है। तो यदि आप सिर्फ प्राइमरी की शिक्षक भर्ती देख रहे हैं तो DElEd आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि DElEd प्राथमिक के लिए ही बना है और यहाँ पर ये हमेशा रहेगा। DElEd के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको online ही आवेदन करना है। DElEd कराने वाले जो संस्था हैं ये दो तरह के होते हैं। एक होता है DIET, D I E T, district institute of education and training, और ये ज़िले में होता है एक। यहाँ पर दोस्तों सीटें कम होती हैं, लेकिन जिनका मेरिट अच्छा होता है उनको यहाँ पर एडमिशन मिल जाता है। यहाँ की फ़ी भी काफ़ी कम लगती है, कितना लगता है अभी मैं आगे आपको बताऊंगा। और दूसरे होते हैं निजी संस्थान, यानी कि जो प्राइवेट संस्थान है, यहाँ पर एडमिशन आपको आराम से मिल जाएगा, लेकिन एडमिशन उन्हीं को मिलेगा जो online आवेदन किया होगा। जिनका मेरिट कम होता है उन्हें आराम से जो प्राइवेट होते हैं कॉलेज, वहाँ पर उन्हें एडमिशन मिल जाता है। एक चीज़ का आपको और ध्यान रखना है, form वही भर सकता है जिनके ग्रेजुएशन में 50% नंबर हों, तो ये आप यहाँ पर देख लीजिएगा। साथ ही साथ जो एस सी, एस टी हैं, ओ बी सी हैं, विकलांग अभ्यर्थी हैं, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हैं, भूतपूर्व सैनिक, इन अभ्यर्थियों को 5% की छूट मिलती है। तो उनका ग्रेजुएशन में 45% नंबर है तो भी वो चल जाएगा।
इतनी सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई। DELED में एडमिशन के लिए आपको कोई भी परीक्षा नहीं देनी होती है, मेरिट के आधार पर ही आपका यहाँ पर एडमिशन हो जाता है। 10वीं, 12वीं और ग्रेजुएशन तीनों का नंबर जोड़ा जाता है, किसी का वेटेज ना कम है ना ज़्यादा है, उसी के हिसाब से आपको एडमिशन मिलता है। आयु सीमा 18 से लेकर 35 साल है और 5 साल की अपर एज लिमिट में छूट भी है। S C, S T, O B C और जो भी तमाम यहाँ पर रिजर्वेशन वाली कैटेगरी होती हैं। एक चीज़ यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, निवास। ऐसे अभ्यर्थी आवेदन सिर्फ कर सकते हैं DELED में जो उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, तो अदर स्टेट वाले अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश से DELED नहीं कर सकते। ये आप यहाँ से समझ सकते हैं। बाकी चीज़ें कैसे कैसे form भरना है मैं आपको आगे अभी डिटेल में बताऊँगा ही, तो इसमें आपको कोई टेंशन नहीं लेना है। form भरने के बाद आपको संशोधन का कोई मौका नहीं मिलेगा, तो आप इसमें करेक्शन नहीं कर सकते, इसका आपको ध्यान रखना है। जो भी डिटेल आप भरेंगे अपने हाई स्कूल, इंटर और ग्रेजुएशन की डिटेल, उसका आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, तभी एडमिशन मिलता है। तो कोई भी डिटेल आप गलत मत भरिएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं आपसे चॉइस मांगा जाता है डाइट वगैरह का, या फिर जो भी प्राइवेट संस्थान है, आप जितना चाहें उतना चॉइस भर सकते हैं। जो आप सबसे पहले ऊपर भरेंगे वो सबसे पहले कंसिडर किया जाएगा। यदि आपकी मेरिट वहाँ तक है तो आपको वो संस्था आवंटित कर दिया जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको दस हज़ार रुपये की फ़ी पेमेंट करनी होती है online, तभी जाकर अलॉटमेंट लेटर जनरेट होता है। ये जब चीज़ें होंगी तो मैं आपको बताऊंगा। मैं सिर्फ आपको एक वीडियो बनाकर किनारे नहीं हो जाऊंगा कि form आपको कैसे भरना है। मैं DELED का वीडियो बना रहा हूं, एक आपको पूरा प्रॉपर प्लेलिस्ट मिलेगा DELED का, वहां पर आप जाइएगा, आपको DELED संबंधित सभी जानकारी वहां पर मिलेगी। कैसे form भरना है, फोटो साइन कैसे बनाना है, अपलोड करना है, कैसे चॉइस फिलिंग करना है, कैसे एडमिशन होगा, ए टू जेड। जब तक आप अपने DELED संस्थान में पहुंच नहीं जाएंगे तब तक की जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। तो, तो जो टॉपिक मैं पकड़ लेता हूँ मैं आपको सारी जानकारी देता हूँ, आप चैनल पर मेरे जाकर देख भी सकते हैं। form भरने की फ़ी की बात करें तो जनरल और ओबीसी की फ़ी लगेगी छः सौ रुपये, एस सी एस टी का चार सौ रुपये, विकलांग श्रेणी का सौ रुपये। तो ये है DELED 2022 online आवेदन करने के लिए फ़ी। आरक्षण वगैरह आपको सब कुछ यहाँ पर देखने को मिलेगा। बाकी आपके कोई सवाल हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। DELED में चार सेमेस्टर होते हैं, चारों सेमेस्टर में आपको पढ़ाई करनी होती है, हर सेमेस्टर के बाद परीक्षा होती है। पीएनपी यानी परीक्षा नियामक प्राधिकारी प्रयागराज DELED कराता है। बात करें फीस की तो डाइट में जो फीस है वो है सिर्फ दस हज़ार दो सौ रुपया प्रति वर्ष, तो लगभग बीस हज़ार साढ़े बीस हज़ार में आपका DELED कंप्लीट हो जाएगा यदि आपको डाइट मिल जाता है। स्कॉलरशिप भी इसमें आपको मिल जाती है, तो आपका यहाँ पर बहुत ही कम फी में DELED हो जाता है। लेकिन वहीं पर यदि आपको निजी संस्था मिलता है तो यहाँ पर फ़ी लगती है इकतालीस हज़ार रुपये प्रति वर्ष, और इकतालीस हज़ार के बाद भी प्राइवेट वाले कुछ न कुछ आपसे ले ही लेते हैं, सिक्योरिटी मनी, कॉशन मनी के नाम पर, फाइल, बैग, कॉपी, पेपर। तो दो तीन हज़ार ये लोग और एक्स्ट्रा ले ही लेते हैं। बाकी यहाँ पर चीज़ें डिटेल में दी गई हैं, तो आप इसे एक बार पढ़ लीजिएगा। ये नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में दिया गया है। 15 जून से online आवेदन हो रहे हैं। रजिस्ट्रेशन करने की लास्ट डेट है 6 जुलाई, फ़ी जमा करने की लास्ट डेट है 7 जुलाई और form प्रिंट करने की लास्ट डेट है 9 जुलाई। तो अभी आपको 9 जुलाई तक अपनी प्रक्रिया को कंप्लीट कर लेनी है। उसके बाद आपको आराम करना है। फिर आपका काम शुरू होगा 19 जुलाई से। 19 जुलाई से 1 अगस्त के बीच में देख सकते हैं दोस्तों कि आपको आगे की प्रक्रिया करनी है। इसमें होगा क्या कि अभ्यर्थियों के वर्गवार, श्रेणीवार मेरिट के क्रम में जो राजकीय यानी डाइट हैं और निजी संस्थान हैं, यहाँ पर आवंटित सीटों के सापेक्ष चयन हेतु अभ्यर्थियों से संस्थान का विकल्प लिया जाएगा। तो आपको चॉइस फिलिंग करना है और यहाँ से प्रथम चरण की काउंसलिंग स्टार्ट हो जाती है। इसके बाद आगे की प्रक्रिया शुरू होगी अगस्त में। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, काउंसलिंग के प्रथम चरण के अंतर्गत आवंटित संस्थान में अभ्यर्थियों द्वारा अभिलेखी जांच एवं प्रवेश की कार्रवाई करना, प्रवेशित अभ्यर्थियों की सूचना संबंधित संस्था द्वारा वेबसाइट पर अपलोड होगा। तो ये 6 अगस्त को होगा, जिनको संस्था आवंटित हो जाएगी। पहले चरण में ये जानकारी आपको मिल जाएगी। प्रथम चरण में यदि सीटें खाली रह जाती हैं तो उसके बारे में आगे कार्रवाई होगी। फिर द्वितीय चरण का काउंसलिंग होगा, ये काउंसलिंग चलता रहेगा और जब तक कि पूरी सीटें ना भर जाएं। प्रशिक्षण का प्रारंभ हो जाएगा शुरू 1 सितंबर 2022 से। तो ये पूरा कार्यक्रम होने वाला है। फिलहाल अभी आपको online आवेदन करना है और उसके बाद फिर आगे आपको चलकर चॉइस फिलिंग वगैरह, काउंसलिंग वगैरह करानी है। तो हम लोग आ गए हैं वापस ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन फीस दे सकते हैं, जो मैंने आपको बता ही दिया। फ़ोटो साइन के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। फ़ोटो कैसा होना चाहिए उसके बारे में सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है, तो एक बार आप इसे ज़रूर पढ़ लीजिएगा और आप कहेंगे तो मैं इस पर अलग से पूरा एक डिटेल में वीडियो बना दूंगा। बात करें टोटल सीट की, तो उत्तर प्रदेश के सड़सठ ज़िलों में डाइट हैं और दस हज़ार छः सौ टोटल डाइट में सीट है। वहीं पर जो निजी संस्था हैं उनकी संख्या है तीन हज़ार सतासी और यहाँ पर कुल सीट हैं दो लाख तीस हज़ार आठ सौ पचास। तो टोटल जो सीटों की संख्या है DElEd 2022 में वो है दो लाख इकतालीस हज़ार चार सौ पचास। पिछली बार तो आधा सीटें लगभग खाली रह गई थी। इस बार उम्मीद है DElEd में एडमिशन ठीक ठाक होगा, क्योंकि बीएड का मामला चल रहा है प्राथमिक वाला सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में। बढ़ते हैं सीधे सीधे हम लोग form भरने की तरफ। सबसे पहले आपको कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पार्ट वन पर क्लिक करना है, अपना रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद आपको फ़ी का पेमेंट करना है, फिर आपको अपडेट करना है अपनी रजिस्ट्रेशन फ़ी, फिर रीप्रिंट कर लेना है अपना ई रिसिप्ट जो आपने फ़ी का पेमेंट किया है, फिर पार्ट टू आप फिल करेंगे, फिर फ़ोटो साइन अपलोड करेंगे, उसके बाद फाइनल अपने form का प्रिंट आउट ले लेंगे। टोटल पाँच स्टेप आप यहाँ पर देख सकते हैं और इम्पॉर्टेंट डेट्स भी यहाँ पर शो हो जाएंगी। तो चलिए हम लोग पार्ट वन को फिल करते हैं। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन आपको सारी जानकारी यहाँ पर दी जाएगी, बिल्कुल एक्यूरेट और हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। रजिस्ट्रेशन की यहाँ पर फ़ी एक बार और शो हो रही है। यहाँ पर बताया गया है कि मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आप अपना खुद का यूज करिएगा, किसी और का यूज ना करें। फ़ोटो और सिग्नेचर के बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर एक बार फिर से दी गई है। इन सब चीज़ों को आपको एक बार पढ़ना है, उसके बाद यहाँ पर टिक मार्क लगाना है। फिर नीचे आ जाएगा आपका पंजीकरण के लिए यहाँ पर क्लिक करें तो रजिस्ट्रेशन के लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। फाइनली आपका form आपके सामने खुल कर आ जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना है, फादर नेम, फिर मदर नेम, उसके बाद भरना है अपना डेट ऑफ बर्थ, फिर सेलेक्ट करनी है अपनी कैटेगरी। जो भी डिटेल आप भरेंगे अपने हाई स्कूल की मार्कशीट से भरेंगे, तो आपको यहाँ पर कोई भी गलती नहीं करनी है। ई डब्ल्यू एस का यहाँ पर अलग से ऑप्शन है, दस परसेंट का इन्हें आरक्षण मिलेगा इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को। तो आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में यदि आते हैं तो इस पर सेलेक्ट करिएगा। ई डब्ल्यू एस सिर्फ जनरल वाले ही अभ्यर्थी होते हैं, इसका भी आपको ध्यान रखना है। ऐसे सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थी जिनकी वार्षिक आय पूरे परिवार का मिलाकर आठ लाख से कम है, वो ई डब्ल्यू एस के अंतर्गत आते हैं। बाकी आप अपनी कैटेगरी यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा जो भी आपका है। फिर सब कैटेगरी में आ जाएगा visually impaired, hearing impaired, orthopaedic, यदि ऐसा कुछ है तो आप इस पर सेलेक्ट करेंगे। Freedom dependent fighter, ex serviceman, यदि नहीं है तो आप लास्ट वाले पर एन ए नॉट एप्लीकेबल पर क्लिक कर देंगे। अपने हिसाब से यहाँ पर क्लिक करिएगा। जेंडर में आपको मेल या फीमेल सेलेक्ट करना है। आपको यहाँ पर अपनी मेल आईडी डालनी है, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है। तो सभी डिटेल आप आराम से भरिएगा, कोई गलती मत करिएगा, नहीं तो आगे चलकर प्रॉब्लम होगी। और जो भी डिटेल आप भरेंगे अपना भरेंगे, खुद का पर्सनल भरेंगे। यदि आप साइबर कैफ़े पर भी form भरवा रहे हैं तो भी आप अपनी ही डिटेल हर जगह पर भरेंगे और सावधानी से बैठकर देखेंगे एक एक चीज़ को कि वो क्या क्या चीज़ें भर रहा है, क्योंकि यदि वो कोई गलती कर देता है तो बाद में वो तो कह देगा कि भाई अब मैं क्या कर सकता हूँ, करेक्शन इसमें होगा नहीं। फिर वो कहेगा कि आप एक और form भरवा लीजिए, फिर वो form भरने का पैसा भी लेगा और जो फ़ी है वो पेमेंट करना ही पड़ेगा। तो ऐसे कंडीशन में आपको कोई भी गलती नहीं करनी है। फिर मिनिमम क्वालिफिकेशन है DELED के लिए ग्रेजुएशन, तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है अपने ग्रेजुएशन की यूनिवर्सिटी या बोर्ड जहाँ से आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है, तो आप उसको इसमें ढूंढेंगे और सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पर आपको अपने कॉलेज का नाम लिखना है, जिस भी कॉलेज से आपने अपना ग्रेजुएशन किया है, डिटेल में अपना पूरा नाम लिखेंगे। फिर पासिंग ईयर, किस साल आपने ग्रेजुएशन पास किया था, ग्रेजुएशन का रोल नंबर, फिर मार्कशीट नंबर, आपके ग्रेजुएशन की जो मार्कशीट है उस पर एक नंबर होगा, आराम से देख लीजिएगा, मार्कशीट नंबर भरिएगा, टोटल मार्क्स, फिर मार्क्स ऑब्टेन, कितना टोटल उसका पूर्णांक था, कितना आपने पाया था, ये सभी डिटेल आप भरेंगे, परसेंटेज यहाँ पर ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। इतना सभी डिटेल भरने के बाद ये वाला कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिल करना है और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो मैं जल्दी से सभी डिटेल्स को फिल कर लेता हूँ, फिर मैं आगे आपको form फिल करके दिखाता हूँ। तो नेक्स्ट पेज कुछ तरह से आएगा और आपको यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको आपके मोबाइल पर भेज दिया जाएगा। डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, फिर ये वाला कैप्चा कोड यहाँ पर एंटर करना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है। यदि सभी डिटेल्स आपके सही सही होंगे तो आप आ जाएंगे इस वाले पेज पर जहाँ पर आपके रजिस्ट्रेशन नंबर दिखेगी। अब अगला स्टेप है, हमें अपने फ़ी का पेमेंट करना है। उसके बाद पार्ट टू फिल करना है, फिर फ़ोटो साइन अपलोड करना है और, और उसके बाद हो जाएगा हमारा form फाइनली सबमिट। तो डिटेल्स हमारी यहाँ पर शो हो रही हैं। पे फ़ी पर हम क्लिक करते हैं और अपने फ़ी का पेमेंट करते हैं। फ़ी पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पर एक्शन पर नीचे जो सेलेक्ट है उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा ये वाला ऑप्शन, आपको S B I M O P S पर क्लिक कर देना है। आपके पास कोई भी कार्ड हो, S B I, P N B या फिर एच डी एफ सी वगैरह किसी का भी, तो आप पेमेंट कर सकते हैं। एस बी आई का सिर्फ यहाँ पर पेमेंट गेटवे यूज होता है, तो आपको यहाँ पर सिंपली प्रोसीड फॉर पेमेंट पर क्लिक करना है। अगला पेज कुछ इस तरह से आएगा जहाँ पर आपके पास बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। आप कैसे अपना फ़ी का पेमेंट करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग, स्टेट बैंक का डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग अदर बैंक का क्रेडिट कार्ड, सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यूपीआई भी देखने को मिलेगा। तो मैं सिंपली यहाँ पर यूपीआई से ही फ़ी पेमेंट करने वाला हूँ, चूँकि यूपीआई आजकल सबसे आसान फ़ी पेमेंट हो चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों हो चुका है फ़ी का पेमेंट हमारा सौ रुपीज़ फ़ोनपे के थ्रू। फ़ी पेमेंट करने के बाद आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। यहाँ पर देख सकते हैं ट्रांजैक्शन हमारा सक्सेसफुल हो चुका है। आपको सिंपली यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करना है और ये पेज ऑटोमेटिक रिफ्रेश हो जाएगा। सक्सेसफुल हो गया है हमारा फ़ी का पेमेंट। तो मैं यहाँ पर फिर से लॉगिन करने वाला हूँ क्योंकि थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई थी। तो अभी भी हमारा यहाँ पर पे फ़ी वाला ऑप्शन आ रहा है, जबकि हमने फ़ी का पेमेंट कर दिया है। इस कंडीशन में आपको यहाँ पर दोबारा से क्लिक करना है, आपका फ़ी अपडेट हो जाएगा। तो आप यहाँ पर देखिए फिर से फ़ी पेमेंट मांग रहा है, सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए हमारा फ़ी पेड ओके हो गया। यहाँ पर दोस्तों आपको या तो फिर से लॉगिन हो जाना है या फिर जो नेक्स्ट स्टेप है फ़ी पेमेंट के बाद वो यहाँ पर आपको लेकर आएगा और आपको यहाँ पर सिंपली पार्ट टू पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके पुराने वाले डिटेल्स शो हो जाएंगे। मैं पार्ट टू पर क्लिक करता हूँ। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद नेक्स्ट आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आपको अपने टेंथ की पूरी डिटेल फिल करनी है, ट्वेल्थ की पूरी डिटेल फिल करनी है। फिर यहाँ पर आपको अपने गार्जियन का नाम लिखना है और अपना पूरा एड्रेस यहाँ पर लिखना है, जैसे कि मोहल्ले का नाम, फिर पोस्ट ऑफिस, फिर यहाँ पर लोकेलिटी, फिर पिन कोड और उसके बाद इंडिया सेलेक्ट करना है, फिर यूपी सेलेक्ट करना है। अभी मैं आगे आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हम टेंथ की डिटेल्स को फिल करेंगे। टेंथ में आपको सबसे पहले अपने बोर्ड का नाम सेलेक्ट करना है। यहाँ पर UP board, CBSE board, ICSE board और अदर बोर्ड सब कुछ देखने को मिलेगा। यूपी बोर्ड में यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ, आप अपना कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने कॉलेज का नाम डिटेल में लिख देना है, जैसा आपके मार्कशीट पर लिखा हुआ है। फिर पासिंग ईयर, किस ईयर में आपने टेंथ पास किया था, फिर अपना टेंथ का रोल नंबर, फिर टेंथ का मार्कशीट नंबर, टोटल टेंथ में कितना पूर्णांक था तो 600 का होता है, फिर कितना आपने पाया वो नंबर डालेंगे और यहाँ पर परसेंटेज में आपका परसेंटेज ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। तो आप इसे वेरीफाई भी कर सकते हैं कि आपने जो डिटेल फिल की है वो सही है, क्योंकि परसेंटेज तो लगभग सबको याद रहता ही है। सेम ऐसे ही आपको अपने ट्वेल्थ की डिटेल यहाँ पर फिल करनी है। मैं जल्दी से फिल करके आपको आगे दिखाता हूँ। तो मैंने यहाँ पर टेंथ और ट्वेल्थ की डिटेल भर दी है, देख सकते हैं परसेंटेज यहाँ पर शो कर रहा है, तो आप इसे एक बार वेरीफाई कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने पेरेंट या गार्जियन का नाम लिखना है, फिर पूरा एड्रेस आपको लिखना है। तो इस तरह से आपको अपना एड्रेस लिखना है। डिटेल में आप एड्रेस अपना लिखिएगा, गांव, पोस्ट और उसके बाद फिर थाना या जो भी आपका एड्रेस है डिटेल में आपको लिखना है। फिर पिन कोड डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर सिर्फ उत्तर प्रदेश आएगा, आपको उस पर क्लिक करना है। फिर यूपी के सभी यहाँ पर ज़िले दिख जाएंगे, आपको अपना ज़िला सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर आपको अपनी एक आईडी प्रूफ सेलेक्ट करनी है, जिसमें आप अपना वोटर आईडी या बैंक का बुक या फिर PAN card, driving licence, passport, सभी ऑप्शन यहाँ पर हैं। तो जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं आप क्लिक कर सकते हैं। जो भी आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे उसका नंबर, जैसे पैन कार्ड करते हैं तो पैन कार्ड का नंबर, पासपोर्ट करते हैं तो पासपोर्ट का नंबर। तो इस तरह से आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। मैंने यहाँ पर डिटेल्स को फिल कर ली हैं। अब ये वाला जो कैप्चा कोड शो हो रहा है यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने आएगा इस तरह का पेज और यहाँ पर आएगा डिक्लेरेशन। आपको डिक्लेरेशन अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। I agree पर क्लिक करना है और आप यहाँ पर फाइनल सबमिट कर दीजिए यदि आपने सब कुछ सही सही किया था। उसके बाद भी आपको यहाँ पर पूछेगा सब कुछ ठीक है फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए, तो आपको यहाँ पर यस पर क्लिक करना है। मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। हमें यहाँ पर अपलोड करना है डॉक्यूमेंट्स यानी कि फ़ोटो और सिग्नेचर, तो हमें इस पर क्लिक करना है। और वेबसाइट में फिर आ गई प्रॉब्लम, सेशन एक्सपायर हो गया, यानी कि हमें काफ़ी लेट हो गया form भरते भरते। अब हम फिर से जाएंगे होम पेज पर, तो आपको कई बार होम पेज पर आना होगा, कई बार लॉगिन करना होगा और आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जब तक याद ना हो जाए तब तक आपको लॉगिन करते रहना है। तो यहाँ पर दोस्तों लॉगिन मैं अब दोबारा से करता हूँ। लॉगिन करने के लिए अब हमें डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक करना है, अपलोड फ़ोटो एंड सिग्नेचर पर क्लिक करते हैं और उसके बाद पूछेगा हमसे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर। तो अब तक तो मुझको याद हो ही गया है।
पूरा डिटेल मैंने फिल कर लिया है। लॉगिन पर क्लिक करते हैं और उसके बाद हम लोग आ जाएंगे इस वाले पेज पर। तो हमारा थर्ड स्टेप भी हो गया है फिल। अब हमें फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। हमें इसके लिए यहाँ पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आ गया है फ़ोटो अपलोड करने का और सिग्नेचर अपलोड करने का ऑप्शन। तो मैं यहाँ पर फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड कर देता हूँ। तो चूज फाइल पर क्लिक करके यहाँ पर आपको अपना फ़ोटो सेलेक्ट करना है। यहाँ पर क्लिक करके अपना सिग्नेचर सेलेक्ट करना है। ये वाला कैप्चा कोड यहाँ पर डालना है। क्लिक here to preview पर उसके बाद आपको क्लिक करना है। फ़ोटो और सिग्नेचर का यदि साइज़ ठीक होगा तो यहाँ पर वो दिख जाएगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा फ़ोटो और सिग्नेचर आ गया है। आपको सिग्नेचर ब्लैक पेन से करना है वाइट पेज पर, तो इसका आपको ध्यान रखना है। मेरा आपको थोड़ा ब्लूइश दिख रहा होगा, लेकिन आपको ब्लैक पेन से सिग्नेचर करना है ताकि वो साफ साफ यहाँ पर दिखे। इसके बाद हमें फिर से ये वाला कैप्चा कोड यहाँ पर डालना है। कैप्चा कोड फिल करने के बाद फिर से डिक्लेरेशन आएगा, आपको यहाँ पर टिक मार्क लगाना है और उसके बाद फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देना है यदि सब कुछ ठीक है। कुछ चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। मैं फाइनली यहाँ पर सबमिट कर देता हूँ। तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड हो गए हैं सक्सेसफुली। यदि आपको जानना है फ़ोटो साइन कैसे बनाना है, जो डायमेंशन मांगा गया है, जो साइज़ मांगा गया है, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं इस पर अलग से एक पूरा वीडियो बना दूंगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पर क्लिक here to proceed पर क्लिक करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हमारा इमेज भी सक्सेसफुली अपलोड हो गया है। अब हमें सिर्फ एक काम करना है और वो है प्रिंट form. हमें सिर्फ अपने form का प्रिंट आउट लेना है। क्लिक करते ही पीडीएफ फॉर्मेट में हमारा form यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा और ये आपको सुरक्षित अपने पास रखना है जब तक कि आपका एडमिशन ना हो जाए। उसके आगे भी आपको इसे सुरक्षित रखना है और ये वाला जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है ये हमेशा काम आएगा, हर जगह काम आएगा। तो ये दोस्तों आपको इतना काम करना पड़ेगा DELED 2022 रजिस्ट्रेशन के लिए। इसके अलावा आपके कोई भी सवाल हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। आप हमारा DELED का प्लेलिस्ट ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपको सारी जानकारी वहां से मिलती रहे। ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.